हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Finostation में। और आज हम बात करेंगे कि हम शेयर्स ट्रांसफ़र करने के बाद जब हम हमारा portfolio चेक करते हैं तो वहाँ पे आपको शेयर्स दिखते नहीं हैं और वहाँ पे आपको NA लिखा होता है, not available, या फिर आप जब क्लिक करेंगे जो पर्टिकुलर stock है जो आपने ट्रांसफ़र करा है तो उसके ऊपर आपको ये मैसेज शो होगा। और share transfer करने का पूरा प्रोसेस मैंने पहले दो वीडियो में बता चुका हूँ, तो उसका आप वीडियो देख सकते हैं। उसका आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन के अंदर लिंक मिल जाएंगे। तो पार्ट वन और पार्ट टू आप देखिए। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो हम ओपन करते हैं kite ऐप, क्योंकि हमने जो शेयर हैं वो एंजल ब्रोकिंग से zerodha के अंदर ट्रांसफ़र किए थे। तो और मैंने ये एस बी आई कार्ड्स के नाइनटीन शेयर ट्रांसफ़र किए थे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है अब ये ट्वेंटी हो गए क्योंकि पहले से एक था शेयर, और यहाँ पे दिख रहा है NA यानी not available. तो यहाँ पे जो डिटेल है वो यहाँ पे अभी अवेलेबल है नहीं, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और इसमें आपको एक मैसेज शो होगा। तो यहाँ पे आपको ये दिख रहा है message, there may be discrepancy with this stock, और यहाँ लिखा है Fix on console. तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे Fix on console पे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है console, और console में आपको दिख रहा है holdings discrepancies. और यहाँ पे जो पैराग्राफ है उसमें लिखा है कि जो इसकी बाय प्राइस है वो हमने कहीं भी मेंशन नहीं करी है, क्योंकि इसका कोई ऑप्शन नहीं था NSDL पे, तो वो हमें यहाँ पे मेंशन करनी पड़ेगी, क्योंकि बाय प्राइस के बिना ये प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट नहीं कर सकता। तो और बाय प्राइस हम कुछ भी डाल सकते हैं, या हमने जो पहले लिया था वो, और या फिर अभी की जो प्राइस है वो भी हम इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर डिटेल आ रही है, जो हमारा stock है उसका नाम, उसके क्वांटिटी, और यहाँ आ रहा है ऐड ट्रेड। तो यहाँ पे हमें ट्रेड ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये हम ये हमने लिया नहीं है, ट्रांसफ़र हुआ है, तो इसमें हमें डालना पड़ेगा कि ये हमने कब लिया है। तो इसके अंदर डेट, परचेज डेट और एवरेज प्राइस और क्वांटिटी, और नीचे आ रहा है कि ये हमने कैसे लिया था, आईपीओ या फिर अदर। तो ये मैंने आईपीओ में लिया था, तो यहाँ मैं इसे ऐड कर दूंगा। और मैंने डेट भी आईपीओ वाली ही इसमें मेंशन की है। तो अब ये यहाँ पे दिखा रहा है पेंडिंग के अंदर। तो जब ये कंफर्म हो जाएगा तब ये आपका आपका जो portfolio है उसके अंदर आपको ये शो होने लग जाएगा। और यहाँ जैसा कि लिखा है कि 48 घंटे के अंदर आपका जो ट्रेड है वो आपके portfolio के अंदर शो होने लग जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और कोई क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।